नमस्कार दोस्तों, मैं हूं शैली शर्मा और आप देख रहे हैं NJP haryana. दोस्तों, इन दिनों पूरी दुनिया बढ़ते प्रदूषण से चिंतित है। हमारा देश भी और प्रदेश भी इस चिंता से अलग नहीं है। अगर हम एनसीआर क्षेत्र की बात करें तो यहाँ प्रदूषण की स्थिति बेहद गंभीर बनी हुई है। हम समय समय पर इस चिंता की ओर आप लोगों का और सरकारी सिस्टम का ध्यान आकर्षित करते रहें, लेकिन आज की खबर हमारी चिंता बढ़ाने वाली है। आप वीडियो में डिवाइडर के बीच जो सीन देख रहे हैं, यह निश्चित रूप से चिंता बढ़ाने वाला है। खरपतवार को काटने की बजाय उखाड़ कर फेंकने या किसी दूसरे तरीके से नष्ट करने की बजाय रखरखाव में लगी एजेंसी ने चंद पैसे बचाने के लिए डिवाइडर के बीच ही जगह-जगह आग लगा दी। इस वीडियो के माध्यम से हम केंद्रीय मंत्री nitingadkari तक यही बात पहुंचाना चाहते हैं कि आपकी टीम ऐसे भी हाईवे का रखरखाव कर रही है, इनका इलाज नहीं किया गया तो फिर ये लोग पर्यावरण को ऐसे ही प्रदूषित करते रहेंगे। हम आपको ये बता दें कि जब हम वायु गुणवत्ता की बात करते हैं तो हमें इस मौसम में केवल पराली का शोर सुनाई पड़ता है। हम पराली जलाने की पैरवी नहीं कर रहे हैं, लेकिन पराली के अलावा भी बहुत कुछ है। अब हाईवे के डिवाइडर पर खड़ी खरपतवार को अगर ऐसे जलाया जाएगा तो पर्यावरण तो बिगड़ेगा ही। अगर हम air quality index की बात करें, मेरा मतलब वायु गुणवत्ता की बात करें तो 0 से 50 AQI को अच्छा, 51 से 100 को संतोषजनक, 101 से 200 तक मध्यम, 201 से 300 तक खराब, 301 से 400 तक बहुत खराब और 401 से 500 तक गंभीर माना जाता है। हमसे सटा bhiwadi व dharuhera हो या फिर दिल्ली व gurugram जैसे महानगर, हर जगह पर्यावरण की सेहत बिगड़ती जा रही है। पर्यावरण प्रदूषण का हमारी सेहत पर भी बुरा असर पड़ता है। हमारे साथी निशा ने इस बारे में rewari के वरिष्ठ चिकित्सक डॉक्टर पवन गोयल से भी बात की थी। आइए पहले आपको उनकी बातें सुनवाते हैं।
नमस्कार, मैं हूं निशा और आप देख रहे हैं NJP haryana. आज हमारे साथ मौजूद है डॉक्टर पवन गोयल। आज हम इनसे जानेंगे कि पर्यावरण प्रदूषण को लेकर आजकल बहुत समस्याएं उठ रही हैं और पर्यावरण प्रदूषण के कारण कौन-कौन सी बीमारियां पनप रही हैं।
देखिए, बेसिकली पर्यावरण प्रदूषण है, ये एक हम कहेंगे कि ये आधुनिक युग की एक बीमारी है, क्योंकि हमने इंडस्ट्रियलाइजेशन की और आधुनिकता की दौड़ में हम तेज़ी से दौड़ रहे थे, तो हमने अपने जो एनवायरनमेंट है उसका ध्यान रखना बंद कर दिया। तो उससे क्या हुआ कि पर्यावरण ने फाइट बैक किया और उसकी वजह से पर्यावरण प्रदूषण होना शुरू हुआ। और आमतौर पे पर्यावरण प्रदूषण के कारण होते हैं इंडस्ट्रियल pollution, vehicular pollution की जो हमारे गाड़ियाँ घोड़े जो चलते हैं सड़क पे, उसकी वजह से। तीसरा जो कारण है वो हमारे निर्माण, जो बिल्डिंग्स डेमोलिश होती हैं या बिल्डिंग्स बनती है तो उस दौरान जो वो उड़ता है, गर्द उड़ती है, उसका उस उस दौरान जो धूल उड़ती है, सड़कों पे जो धूल उड़ती है वो एक बहुत बड़ा कारण है। पराली जलाना, धुआं जो म्यूनिसिपल वेस्ट को जो जला देते हैं लोग, उसकी वजह से, तो ये सारे कारण हैं जो कि पर्यावरण प्रदूषण में कंट्रीब्यूट करते हैं। और व्हीकल Pollution बहुत बड़ा, इसका एक बहुत बड़ा फैक्टर है व्हीकल Pollution, और जो हमारा बिल्डिंग और सड़क पे जो Pollution होता है, जो धूल के कण उड़ते हैं, इसको हम बेसिकली पीएम पार्टिकुलेट मटेरियल के हिसाब से कैलकुलेट करते हैं। और पीएम बेसिकली उसकी साइज होता है पार्टिकल पार्टिकल्स का। तो पार्टिकल्स का साइज अगर 25 से कम होता है तो वो हमारे लंग्स में जा सकते हैं। अगर उससे बड़ा साइज अगर पार्टिकल्स का होगा तो वो हमारे लंग्स में नहीं जाएंगे। वो बड़े साइज का अगर पार्टिकल होगा तो वो खांसी के साथ हम बाहर निकाल देंगे। बट अगर छोटे साइज का पार्टिकल है, 25, 15 या 10 साइज का अगर पार्टिकल है, तो वो हमारे शरीर में चला जाएगा, लंग्स में चला जाएगा। और लंग्स में जाके जब वो पार्टिकल लंग्स में चला जाता है तो फिर वो लंग्स में इन्फ्लेमेशन या सूजन पैदा करता है और उसकी वजह से सीओपीडी, अस्थमा की प्रेसिपिटेशन हो जाती है और लंग्स में जाके वो और भी तरह तरह के जो है रोग उत्पन्न करता है। अगर मान लो वो वायरल इन्फेक्शन के साथ अगर व्हीकुलर Pollution या Pollution पॉल्यूटेंट भी अगर चले गए तो जो वायरल इन्फेक्शन है उसकी जो सीवियरिटी है वो भी बढ़ जाती है। तो इसलिए आमतौर पे जब ठंड का मौसम शुरू होता है तो ठंड के मौसम में क्या होता है कि जो पार्टिकुलेट मटेरियल होता है वो हवा में जमने लगता है, क्योंकि एक तो आर्द्रता बढ़ जाती है, ह्यूमिडिटी बढ़ जाती है, दूसरे ठंड की वजह से जो आर्द्रता वाले जो पार्टिकल्स होते हैं, जो पानी होता है, पानी वाष्पीकृत ना होने की बजाय पानी जो है ज़मीन पे जमने लगता है और वो नीचे आ जाता है। और उस जमे हुए पानी में जब ये पार्टिकुलेट मटेरियल जाता है तो ये एक स्मोक पैदा करता है और ये स्मोक जब हम इनहेल करते हैं तो वो इनहेलेशन की वजह से ये सारे के सारे जो रेस्पिरेटरी जो बीमारियां हैं, सांस की जो बीमारियां हैं, चाहे वो अस्थमा है चाहे वो सीओपीडी है, वो उसमें बढ़ जाती है। और आमतौर पे हम देखते हैं कि इन दिनों में हमारे पास सीओपीडी या अस्थमा के मरीजों की संख्या नॉर्मल दिनों से चार चार पाँच पाँच गुना बढ़ जाती है।
अब आप डॉक्टर गोयल को सुनकर समझ गए होंगे कि खतरा कितना बड़ा है। ऐसे में यह जरूरी हो गया है कि हम सब मिलकर प्रदूषण फैलाने वाले लोगों को हतोत्साहित करें, उन्हें समझाएं, पर्यावरण संरक्षण के लिए आवाज उठाएं। आप भी इस वीडियो को दूसरे साथियों तक पहुंचाएं, जिससे लोग भी जागरूक हो और जिनकी जवाबदेही भी है उन्हें भी अपनी जवाबदेही का एहसास हो। धन्यवाद। आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियोस को लाइक करें, कमेंट करें और शेयर करें।